नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत आपका KP Charger चैनल में 2020 में आपका हारदिक स्वागत है KP Charger की तरब से विस यू वेरी वेरी हैपी न्यू येर तो दोस्तों नया साल आच चुका है कई लोग आप में से ये सोच रहे होंगे कि इस साल में हमें नया लैप्टोप कौन सा खरीदे तो दोस्तों मैं लेके आया हूँ आपके लिए ये वीडियो इसमें हम बात करेंगे तीन टोप लैप्टोप जिसके अक्की रेट है 25,000 से कम-कम रेट में हैं वो दोस्तों तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहला मोडल जो आता है लेप्टोप का लेनवो का आईडिया पेड़ S145 कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में इसमें आपको मिलता है AMD Ryzen 3 का Dual Core का Fast Processor दोस्तों Ryzen 3 जो प्रोसेसर है वो Intel को काफी टकर दे रहा है Intel के i3 को पूरी टकर देता है तो इसको कम नहीं समझने का काफी अच्छा प्रोसेसर है इसमें आपको मिलता है 2.6 GHz का CPU जिसको कि आप Turbo Boost करके अप्टू 3.5 तक हो सकता है और ये लैप्टोप आता है आपको 15.6 Full HD Anti-Glare Display के साथ और इसमें आपको मिलता है 4 GB का DDR4 RAM और 1 TB के ये आता है Windows 10 के साथ जो आपको Lifetime इसमें साथ Free मिलती है दोस्तों और एक चीज जो सबसे बड़ी चीज है Office 2016 Pre-Loaded आपको मिलता है इसमें बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों तो 5-6 गंटे इसका बैटरी बैक अप है लैप्टोप का वेट है 1 केजी 850 ग्राम और ये जो आप डिस्पले देख रहे हो इसको 180 डिगरी तक आप रोटिट कर सकते हो फ्लिक को रोटिट कर सकते हो तो काफी अच्छा लैप्टोप लगा मुझे performance wise मैं recommend भी करूँगा आपको कि अगर ये आप लैप्टोप खरीदने की सोच रहे हो इस range में तो ये best लैप्टोप है दूसरे लैप्टोप के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों एसर एस्पायर 3 जिसमें कि आपको मिलता है राइजन का 3 ड्यूल कोर फास्ट प्रोसेसर सेम प्रोसेसर है जो मैंने बात किया था लेनोव में इसमें भी आपको सेम CPU 2.6 GHz अब टू बूस्ट 3.5 GHz ये दोस्तों आता है 15.6 HD डिस्प्ले के साथ Full HD इसमें नहीं मिलेगा आपको और इसमें जो RAM साइज है वो है 4 GB DDR4 और 1 TB Hard Disk के साथ Windows 10 इसमें भी आपको Lifetime के लिए Free मिलता है दोस्तों बैटरी लाइफ की बात कर लेते हैं 7 गंटे इसका बैटरी बैकप बताया गया है और वेट इसका है 1.9 KG Performance वाइस भी अच्छा है और Value of Money देख रहे हो तो मैं काफी भड़िया बोलूँगा इसको आपको और Display वाइस भी यह थोड़ा सा सही है बत ज़्यादा सही नहीं है ज़्यादा पहले वाला सही थे डिस्पले के लिए तीसरे laptop की बात कर लेते हैं दोस्तों Lenovo का V130 आता है इसमें आपको मिलता है Intel का i3 प्रोसेसर विद 7th जनरेशन के साथ दोस्तों CPU का इसका जो है 2.3 GHz है और Display के लिए भी बात कर लेता है 15.6 HD डिस्पले मिलती है आपको Full HD नहीं मिलती है इसमें RAM के लिए बात कर लेता है 4GB DDR4 RAM है आपको और 1TB Hard Disk के साथ Windows 10 इसमें आपको नहीं मिलता है ये डोस में मिलाटरी बैकप इसका काफी अच्छा है 6 गंटे तक चलता है वेट की बात कर लेता है तो तीनों के मुकाबले सबसे कम वेट है 1.8 KZ इसको भी आप 180 डिगरी तक इसके डिस्प्ले को कर सकते हो ये दोस्तों आपको मिलता है 23,000 के रेट में आप Amazon और Flipkart पे चेक कर सकते हैं अगर आप खरीदने की सोच रहे हो तो एक दो दिन में आप खरीद भीजिए क्योंकि अभी ओफर भी चल रहे है इस रेंज में ये तीनों बड़िया लैक्टोप है दोस्तों तो आप कमेंट करके बताईए इन तीनों में से आपको कौन सा अच्छा लगा और अगर आपकी कोई और डाउट है तो प्लीज कमेंट वोक्स में जरूर बताईए और मिलते हैं किसी ऐसे ही वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही अच्छे अच्छी वीडियो आप तक पहुंचे डारेक्ट विस्यू हैपी न्यू यर 2020 अगे तक यू